Hello viewers, Bhanvi YouTube channel पे आपका स्वागत है। मैं आपका होस्ट निखिल कुमार, यहाँ पर आपको bank Nifty, Nifty, mid cap Nifty और फिन निफ्टी बिल्कुल आसान शब्दों में एनालिसिस करके मेरे द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। करेंगे bank Nifty, Nifty five minute time frame में रिकैप करेंगे मार्केट ने आज कैसा बिहेव किया, कोई चार्ट पैटर्न्स बन रहे थे, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना सीखेंगे कि ट्रेंड लाइन कोई ट्रेंड लाइन था जहाँ पे सपोर्ट लिया मार्केट, क्या इंपॉर्टेंट लेवल था जहाँ आज मार्केट ने सपोर्ट लिया और क्या इंपॉर्टेंट लेवल था जहाँ से मार्केट ने रेजिस्टेंस फेस किया। रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे, सपोर्ट लेवल फाइंड करेंगे और कल के लिए कैसा मार्केट रहेगा, क्या इंपॉर्टेंस लेवल रहेगा कल के लिए, वो फाइंड आउट फाइंड आउट कर लेंगे। अगर एवरेज क्लोजिंग की बात करूँ निफ्टी की तो 21,600 ये एवरेज क्लोजिंग आई है, 21,658 की एवरेज क्लोजिंग है। क्लोजिंग पॉइंट से अगर बात करूँ तो लगभग जो है वो 11 पॉइंट ये है। मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद जो है सेम लेवल 21,592, अगर रॉड लेवल की बात करूँ तो 600 मान के चलो आप, ये रॉड लेवल ये सस्टेन किया मार्केट ने और क्या हुआ, थोड़ा सा साइडवेज साइडवेज रहा। और यहाँ पे मैं क्या बोलता हूँ कि भाई मार्केट अगर सस्टेन करता है, लेवल सस्टेन करता है, इस तरह से सस्टेन किया मार्केट ने, कितने कैंडल बनाए, आप कैंडल काउंट कर लो। अराउंड अगर कैंडल की बात करूँ तो कितने कैंडल्स है आप इसको देखो। अगर मैं यहाँ से बात करूँ तो ये टोटल 10 कैंडल पाँच मिनट मतलब 50 मिनट मार्केट जो है इस लेवल पे सस्टेन किया। यहाँ पे मार्केट ने 50 मिनट सस्टेन किया। कौन सी लेवल पे मार्केट ने सस्टेन किया, वो सस्टेन किया आपका 600 के लेवल पे सस्टेन कर रहा है ये मार्केट, इस लेवल पे सस्टेन कर रहा है। बार बार six hundred twenty one thousand six hundred पे मार्केट जो है सपोर्ट ले रहा है। उसके बाद प्रीवियस कैंडल का ये प्रीवियस कैंडल है, यहाँ से ये बाउंस किया, नहीं कोई ट्रेड लेना है यहाँ पे। जब इसका हाई, ये कैंडल है, फिर इसका हाई ब्रेक किया, यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट और प्लस ये है। फिर मार्केट यहाँ पे देखो एक डब्लू पैटर्न बनाया, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। अगर एक हम देखेंगे तो ये बुलिश फ्लैग भी है, इस तरह से अगर हम देखेंगे एक डब्लू पैटर्न भी देखने को मिल रहा है हमें, प्लस बुलिश बुलिश फ्लैग भी है, एक ये बुलिश फ्लैग है। ओवरऑल निफ्टी में बात करूँ, एक्सपायरी था आज की डेट में, एक्सपायरी था, इसलिए निफ्टी जो है ज़्यादा कुछ दिया नहीं। यहाँ पे जो है total sideways sideways sideways, थोड़ा सा मोमेंटम जो है 21,640 से थोड़ा सा मोमेंटम जो है मार्केट में मिला। और जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था 21,678, जहाँ पे मल्टीपल टाइम पहले सपोर्ट लिया था, उसके बाद ब्रेकडाउन हुआ, ब्रेकडाउन के बाद जो है मार्केट थोड़ा डिप लिया और फिर से रिवर्स करके मार्केट उसी रेजिस्टेंस जोन पे आकर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। अब यहाँ पे मल्टीपल टाइम जो है रेजिस्टेंस फेस करने के बाद ब्रेकआउट करेगा तो एक अच्छा ट्रेड जो है आपको मिलेगा। अगर कल के डेट में भी ब्रेकआउट करता है तो आपको एक अच्छा ट्रेड मिलेगा यहाँ पे अप साइड में, ठीक है। अब इसमें कोई ट्रेंड लाइन बन रहा था क्या है वो एक बार देख लेते हैं। एक पैटर्न तो आपको चार्ट पैटर्न जो है यहाँ पे देखने को मिला, क्या मिला वो, एक आपका बुलिश फ्लैग मिला यहाँ पे, ये बुलिश फ्लैग का ये बना। दूसरा एक डब्लू पैटर्न है, ये ये डब्लू पैटर्न है, इस तरह से ये डब्लू पैटर्न, ठीक है। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके देखते हैं, कोई ट्रेंड लाइन बन रहा था। एक ट्रेंड लाइन ये है आपका, एक ट्रेंड लाइन आप इस तरह से एक ट्रेंड लाइन डाल सकते हो, ये ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन एक बन रहा है। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने से क्या फ़ायदा होता है, पहला ये चीज़ देखो, यहाँ से मार्केट का ट्रेंड क्या था, अप ट्रेंड गया, ठीक है। एक सब ट्रेंड लाइन से सपोर्ट लिया, one time two time support लिया ट्रेंड लाइन से और बाउंस किया। बाउंस करने के बाद मार्केट साइडवेज हुआ और यहाँ पे ब्रेकडाउन मिला, ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन, रिटेस्ट और उसके बाद मार्केट फॉल, क्या हुआ, फॉल हो गया यहाँ से। तो ट्रेंड यहाँ से थोड़ा सा चेंज हुआ, तो ये एक फ़ायदा होता है। दूसरी चीज़ क्या है कि एक ट्रेंड लाइन और ड्रॉ कर सकते हो आप। कहाँ से ट्रेंड लाइन ड्रॉ होगा, इसको हटा देते हैं। दूसरा ट्रेंड लाइन ये डाल सकते थे आप, ये ट्रेंड लाइन है, क्लियर ट्रेंड लाइन ही डाल देता हूँ मैं। इस तरह से ट्रेंड लाइन एक, ये ट्रेंड लाइन डाल सकते हैं। अब यहाँ पे जैसे ही इसका क्या हुआ, यहाँ से ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हुआ और मार्केट जो है शूट किया। तो ट्रेंड लाइन से आपको आइडेंटिफाई होता है कि ट्रेंड क्या रहेगा, क्या है, और उस डायरेक्शन में आप एक सही ट्रेड ले सकते हैं। कल के लिए क्या रहेगा वो देख लेते हैं। मार्केट अगर मान के चलो गैप अप ओपन हो जाता है, इस लेवल से गैप अप ओपन होता है, जहाँ तक उम्मीद है कि मार्केट गैप अप ही ओपन होगा, क्योंकि आज बाइंग देखने को मिली है और ऑल सेक्टर्स जो है वो ग्रीन में थे। दूसरी चीज़ क्या है कि जो है ग्लोबल मार्केट भी ठीक ठाक चल रहा है इस समय, तो पॉजिटिव ही ओपन होने का है। अगर ये सस्टेन करता है, गैप अप ओपन होकर सस्टेन करता है, twenty one thousand six hundred important level है, राइट डाउन करना ये twenty one thousand six hundred seventy eight, ये इंपॉर्टेंट लेवल है, इसको मैं इरेज कर देता हूँ। ये मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद सस्टेन करता है, इस तरह से सस्टेन करता है मार्केट, तो आपका जो है एक ट्रेड यहाँ तक का बनेगा। इसके बाद अगर ब्रेकआउट होता है, इसके बाद अगर ब्रेकआउट होता है इस लेवल से, ये ब्रेकआउट हुआ आपका, या आप गैप अप ओपन होने के बाद first level twenty one thousand seven fifty and second level जो है twenty one thousand eight hundred, third level आपका क्या हुआ twenty one thousand eight hundred thirty three, ठीक है। ये तीन लेवल है आपके। फर्स्ट लेवल जो हो गया twenty one thousand seven fifty, sideways मतलब फ्लैट ओपनिंग के में देख लेते हैं, फ्लैट ओपनिंग के सिनेरियो में क्या रहेगा कल के डेट में वो आप देख लेते हैं। फ्लैट ओपनिंग में मार्केट इस रेंज में twenty one thousand six hundred seventy eight, twenty one thousand six hundred forty, इस बीच में कहीं भी ओपन होता है कोई ट्रेड नहीं लेना है। आइदर ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन दोनों में से इधर ब्रेकआउट मिला हम ऊपर के लिए लेंगे, इधर ब्रेकडाउन मिला ये रिटेस्ट का वेट करेंगे, रिटेस्ट फिर उसके बाद शूट करेंगे मार्केट, यहाँ भी रिटेस्ट और यहाँ भी रिटेस्ट के लिए वेट करेंगे। डाउन साइड में क्या व्यू रखेंगे, यहाँ पे अगर मान के चलो ये आपका फ्लैट के सिनेरियो में हो गया कि अगर इस रेंज में कोई भी ट्रेड नहीं लेना, यहाँ से यहाँ तक कोई ट्रेड नहीं होगा आपका। इसके बाद या तो नीचे या तो ऊपर, दोनों तरफ से किधर भी शूट करता है मार्केट, ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलता है तो हम उधर का ट्रेड लेंगे। ब्रेकडाउन होता है अगर यहाँ पे फ्लैट ओपन का ब्रेकडाउन, तो पहला लेवल जो होगा हमारा ये होगा आज का डे लो, दूसरा लेवल होगा आपका twenty one thousand five hundred thirty six और तीसरा लेवल जो होगा आपका ये। अगर आज बाइंग हुई है तो ज़्यादा व्यू नहीं रखेंगे नीचे नीचे के साइड में, अगर कुछ निगेटिव रहता है तो ही ज़्यादा व्यू रखेंगे। यहाँ तक का जो व्यू है twenty one thousand five hundred thirty six, main level जो है यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन होना चाहिए twenty one thousand six hundred का अगर ब्रेकडाउन होता है तो एक अच्छा ट्रेड आपको नीचे यहाँ मिलेगा twenty one thousand five hundred thirty six का टारगेट के लिए आपको एक यहाँ पे मिल सकता है। तो कल का व्यू ये है निफ्टी में। बैंक निफ्टी देख लेते हैं, बैंक निफ्टी में क्या ट्रेड्स बनेंगे।
टाइम फ्रेम चेंज कर देता हूँ मैं, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम कर दे रहा हूँ यहाँ पे। टाइम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में एनालाइज करेंगे बैंक निफ्टी को। बैंक निफ्टी अच्छा परफॉर्म किया आज की डेट में और गैप अप ओपन होने के बाद जो लेवल सस्टेन किया four forty seven thousand forty seven thousand seven hundred eighty three ये लेवल सस्टेन किया। गैप होने के बाद मैं यही बोलता हूँ कि लेवल कोई भी हो, मार्केट कहीं भी ओपन हो, क्या वो लेवल सस्टेन कर रहा है या नहीं कर रहा है, वहाँ पे होल्ड कर रहा है, मार्केट पोजीशन ऐड हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, जितना ज़्यादा वो टाइम बिताएगा उतना अच्छा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आपको मिलेगा। जितना ज़्यादा टाइम बिताएगा उस रेंज में उतना ही अच्छा ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, क्या सिनेरियो रहा यहाँ पे, गैप अप ओपन होने के बाद जो है मार्केट यहाँ पे होल्ड किया, रुका। उसके बाद देखो आप ये जो लेवल है forty seven thousand eight hundred eighty five का लेवल ब्रेकआउट किया और फिर उसके बाद देखो क्या मूव मिला है। कभी भी आप देखो, अब अब ये नहीं है कि मार्केट जो है इस तरह से शूट कर जाएगा, कभी भी कभी भी आप देखना मार्केट इस तरह से ऐसे ऊपर नहीं चला जाता है। कभी भी मार्केट में क्या है, रिटेस्ट और थोड़ा पुल बैक मिलेगा। क्यों? क्योंकि जो यहाँ से चलते हैं ना, यहाँ से जिन्होंने पोजीशन बिल्ड किया, अब इसमें देख लो आप चार्ट में थोड़ा साउंड का दिक्कत रहेगा आज, तो थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा आप लोग। यहाँ से जिसने जिन्होंने पोजीशन बिल्ड किया वो क्या किया, यहाँ पे प्रॉफिट या नया जो है प्रॉफिट थोड़ा बुक किया, आधा बुक किया या पूरा बुक किया, नए पोजीशन जिनका यहाँ से यहाँ तक का जिनका ट्रेड छूटा वो यहाँ पे पुल बैक मिलने के बाद जो है उन्होंने अपना पोजीशन ऐड किया। अब यहाँ पे एक पुल बैक मिला, फिर देखो क्या शूट किया मार्केट, फिर पुल बैक और फिर मार्केट जो है थोड़ा साइडवेज, फिर यहाँ पे जो रेजिस्टेंस फेस किया वो रेजिस्टेंस लेवल है आपका forty eight thousand two hundred fifty, fifty forty मान लो आप, ये जो है यहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया और उसके बाद जो है एक डिप मिला मार्केट में। डिप मिलने के बाद सेम लेवल से forty eight thousand forty eight thousand fifty से सपोर्ट लेकर वो स्लिप मार्केट शूट कर गया। शूट कहाँ तक किया, अड़तालीस हज़ार दो सौ अठहत्तर तक का मार्केट जो शूट कर गया। अब इसमें एक क्या था, साइकोलॉजिकल लेवल था ये हमारा, ये अड़तालीस हज़ार का साइकोलॉजिकल लेवल था। यहाँ पे मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा था बात ये, और कितना अच्छा मैंने क्या बताया आपको कि टाइम बिताना चाहिए मार्केट, जितना अच्छा टाइम बिताएगा। अड़तालीस हज़ार पे भी देखो कितना अच्छा टाइम बिता रहा था। और जैसे ब्रेकआउट मिला और एक देखो शूट किया, कितना पॉइंट शूट किया आप, आप अगर पॉइंट में काउंट करोगे आप देखो क्या पॉइंट्स में, ओवरऑल दो सौ दो सौ पॉइंट, एक अच्छा ट्रेड था। अब यहाँ पे क्या क्या पैटर्न्स बन रहे थे, चार पैटर्न कोई बन रहा था, नहीं बन रहा है। ट्रेंड लाइन तो बिल्कुल बन रहा है यहाँ पे। ट्रेंड लाइन क्या है देखो आप, ट्रेंड लाइन एक ट्रेंड लाइन, ये ट्रेंड लाइन बन रहा है यहाँ से, यहीं से आप ले लो, ये ट्रेंड लाइन है आपका, ये ट्रेंड लाइन है। अब इस ट्रेंड लाइन पे मल्टीपल सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे एक बार यहाँ लिया, दूसरे बार, तीसरे बार, चौ चार बार यहाँ पे सपोर्ट लेकर मार्केट शूट किया है। तो ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया करो आप लोग, जिससे आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, ट्रेंड आइडेंटिफाई कर सकते हो इजीली। अब कल के लिए क्या लेवल्स रहेंगे वो अब एक बार देख लेते हैं। एवरेज क्लोजिंग की बात करूँ, अड़तालीस हज़ार नौ सौ पंचानवे पंचानवे forty eight thousand one hundred ninety five का जो है वो आपका एवरेज क्लोजिंग बैंक निफ्टी। अगर बात करूँ क्लोजिंग से अराउंड लगभग फिफ्टी पॉइंट जो है, फिफ्टी पॉइंट्स फिफ्टी पॉइंट्स जो है वो नीचे बंद हुआ है।
ये क्लोजिंग है, हमारा जो मार्केट बंद हुआ है वो यहाँ बंद हुआ है, यहाँ पे, सॉरी यहाँ यहाँ बंद हुआ है। अब इस सिनेरियो में कल के लिए क्या रहेगा आप देख लेते हैं। इस रेंज में मार्केट कहीं भी ओपन होता है forty eight thousand two hundred और forty eight forty eight thousand one hundred thirty three thirty seven, forty मान लो और लेवल मान लो फोर्टी। अगर इस बेस में मार्केट कहीं भी फ्लैट ओपनिंग होता है और टाइम बिताकर ऊपर या नीचे कहीं भी ब्रेक ब्रेक ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट दोनों तरफ से कहीं भी होता है, उधर के लिए हम लोग ट्रेड बनाएंगे। अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ ब्रेकआउट के बाद पहला लेवल होगा forty eight thousand two hundred seventy eight, second target होगा हमारा forty eight thousand three hundred fifty and third target होगा forty eight thousand forty eight thousand four hundred fifty. ये थर्ड टारगेट है, ये सेकंड टारगेट है, राइट डाउन कर लेना। और आपका फर्स्ट टारगेट ये होगा, flat opening breakout, pull back breakout, pull back breakout, यहाँ तक का। डाउन साइड में अगर ये ब्रेकआउट होता है forty eight thousand one hundred forty के level, first level forty eight thousand, second level छोटा सा रहेगा ये, क्योंकि ये साइकोलॉजिकल लेवल है, मे बी सपोर्ट ले सकता है यहाँ पे मार्केट। अगर यहाँ पे टाइम बिता के ब्रेकडाउन करता है तो यहाँ तक आपका एक टारगेट होगा, थर्ड टारगेट यहाँ तक आपका होगा, या फिर आप जो है थर्ड टारगेट यहाँ तक आप रख सकते हो। कल के लिए जो मेन लेवल रहेगा वो अड़तालीस हज़ार का रहेगा डाउन साइड में। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम बिताएगा मार्केट, थोड़ा सा टाइम बिताने के बाद डाउन साइड में जो है ब्रेकडाउन देगा आपको, बिना टाइम बिताए हुए नहीं मिलेगा आपको ब्रेकडाउन यहाँ पे। जैसे मार्केट यहाँ पे ब्रेकडाउन टाइम बिताएगा आपको ब्रेकडाउन मिलेगा, ब्रेकडाउन के बाद एक अच्छा मूव मिलेगा आपको यहाँ तक का, फिर उसके बाद यहाँ तक का, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट लेवल राइट डाउन कर लेना आप, इंपॉर्टेंट लेवल मैंने बता दिया है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, नहीं तो डिसलाइक कर दीजिएगा।